दोस्तों स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel JP classes पे। आज हम CLASS 8 का पहला चैप्टर परिमेय संख्या Rational_number के Exercise 1.3 लेकर आया हुआ हूँ। Exercise 1.3 का पिछले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन 5 तक कर चुके थे। आज का वीडियो में हम लोग क्वेश्चन 6 से देखेंगे। चलिए देख, देर ना करते हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 6 बोल रहा है कि गुणन पर योग एवं व्यकलन पर वितरण गुण के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। कह क्या रहा है कि गुना का योग और गुना पर योग, गुणन का योग जो होता है, गुणन का योग और व्यकलन पर वितरण गुण के उपयोग से निम्नलिखित का क्या करना है, मान ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग करते हैं, यहाँ से देखेंगे हल। तो पहले इसको गुणन के वितरण गुण नियम पर, गुणन का योग और व्यकलन पर इसको पहले बदल देंगे। तो इसको लिख लेते हैं माइनस तीन बट्टा सात गुने पाँच बट्टा बारह, इसको ब्रैकेट में बंद कर देंगे। फिर है प्लस, फिर है ये ग्यारह बट्टा बारह गुने माइनस तीन बट्टा सात। इस तरह से हम लोग कर लिए। ये क्या, किस क्या पर हो गया, ये हो गया, ये हो गया गुणन का योग और व्यकलन पर, ये, ये गुणन का वितरण गुण नियम हो गया ये, और ये हो गया योग का। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, इधर वाला को इधर सॉल्व कर लेंगे, इधर वाला को इधर। पहले इस ब्रैकेट का हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए करते हैं। पाँच और तीन का गुना करेंगे तो पाँच दिया का पंद्रह, अब बारह और सात के गुना करेंगे तो बारह सत्ते चौरासी, प्लस है तो यहाँ प्लस। अब इधर वाला को सॉल्व करेंगे, बारह सत्ते चौरासी, ग्यारह तिया तैतीस, माइनस में है।
अब इसको करेंगे, माइनस पंद्रह हो जाएगा, माइनस पंद्रह चौरासी। अब यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, प्लस माइनस माइनस हो जाता है, माइनस तैंतीस बट्टा चौरासी। इसका एलसीएम ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, चौरासी एलसीएम आ गया। तो यहाँ चौरासी से एक बार में तो माइनस पंद्रह गुने एक तो पंद्रह, चौरासी एकम चौरासी, तैंतीस एकम तैंतीस। इसको जोड़ेंगे तो माइनस में आ जाएगा पाँच तीन आठ, तीन नौ एक चार बट्टा इतना। इसको काट देंगे, बारह से काटेंगे, बारह सत्ते चौरासी, बारह चौक अड़तालीस, माइनस चार बट्टा का सात, ये आ गया आंसर। ये था ए क्वेश्चन। क्वेश्चन सिक्स नंबर का ये था ए। बी में दे दिया है, बी में दिया हुआ है पाँच बटा आठ गुने सात बटा का बारह माइनस तेरह चौबीस गुने पाँच बटा का आठ, इतना दिया हुआ है। इसको सोल्व करना सिंपली जो दिया रहेगा प्लस माइनस उसको ब्रैकेट में कर लेंगे, वो हो जाएगा, और उसके बाद उसको सॉल्व कर देंगे। चलिए देखते हैं इसका हल। पाँच बटा आठ को ऐसे लिख लेंगे और सात बटा बारह भी लिख लेंगे। यहाँ पे माइनस है तो माइनस तेरह बटा चौबीस गुने पाँच बटा आठ, इस प्रकार से हो गया। अब दोनों तरफ सॉल्व कर देंगे। पाँच सत्ते पैंतीस, बारह अट्ठे कितना होता है, बारह अट्ठे, बारह अट्ठे होता है छियानवे, माइनस है तो माइनस, इधर भी इसको भी डायरेक्ट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, चौबीस सौ आठ को गुना करेंगे, चौबीस सौ आठ के गुना करेंगे तो आठ चौका बत्तीस का दो हाथ बचा तीन, आठ दूना सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, एक सौ बानवे आ गया, तेरह पच्चे पैंसठ, ये हो गया इतना।
ये दोनों का एलसीएम लेंगे, एलसीएम छियानवे और एक सौ बानवे का एलसीएम लेना है। दो से करेंगे तो ये अड़तालीस बार में हो जाएगा छियानवे, और ये छियानवे बार में एक सौ बानवे। फिर दो से जाएगा चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस दूना छियानवे, फिर दो से जाएगा बारह दूना चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, फिर दो से जाएगा छः दूना बारह, बारह दूना चौबीस, फिर दो से जाएगा दो, दो तिया छः, दो से फिर जाएगा तीन दूना छः, और दो से फिर जाएगा छः दूना बारह, फिर कितना से जाएगा तीन से जाएगा तीन एकम तीन, तीन दूना छः। अब इसको क्या करेंगे, इसको गुना कर लेंगे, दो दूना चार, चार दूना आठ, दो दूना चार, चार चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, और चौंसठ दिया चार दिया बारह के दो हाथ में एक, छः दिया अठारह, एक उन्नीस, एक सौ बानवे। इतना के एलसीएम कितना आएगा, एक सौ बानवे आ जाएगा एलसीएम। तो छियानवे से क्या बानवे आएगा एक सौ बानवे, छः दूना बारह का दो हाथ में एक, नौ दूना अठारह, एक उन्नीस, दो बार में तो पैंतीस दूना सत्तर, यहाँ जाएगा माइनस एक सौ बानवे एक बार में तो पैंसठ एकम पैंसठ, सत्तर में से पैंसठ जाएगा कितना आएगा पाँच बट्टा एक सौ बानवे, ये हो गया आंसर। ये था क्वेश्चन सिक्स का बी दिया हुआ था। अब सी क्वेश्चन सी में दिया हुआ है माइनस सोलह बट्टा सात गुने माइनस तीन बट्टा सात, फिर प्लस में दे दिया ग्यारह बट्टा बारह गुने माइनस तीन बट्टा सात। इसको सॉल्व करेंगे, चलिए देखते हैं। माइनस सोलह बट्टा सात गुने माइनस तीन बट्टा सात, इसको लिखनी है। फिर दिया हुआ है ग्यारह बट्टा बारह गुने माइनस तीन बट्टा का सात, इसका एलसीएम गुना करेंगे सत्ते सत्ते कितना हो जाएगा, सात सात उनचास, ऊपर सोलह तिया अड़तालीस और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो अड़तालीस बट्टा उनचास हो गया। इधर देखेंगे बारह सत्ते जो कटेगा काट देंगे, इसको काटेंगे तो तीन से एक बार में चार बार में, तो यहाँ आ जाएगा माइनस का ग्यारह, माइनस ग्यारह और सात चौ अट्ठाईस इतना आ गया। अब इसका एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, उनचास और अट्ठाईस का एलसीएम लेते हैं, उनचास और अट्ठाईस का एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे आएगा। उनचास से चार बार में आएगा छियानवे, नौ चौके छत्तीस के छः, हाथ में तीन, चार दिया बारह, चार चौके सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, तो यहाँ पे अड़तालीस गुने चार प्लस प्लस माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा छियानवे, अट्ठाईस से छियानवे आएगा सात बार में, तो ग्यारह गुने सात। अब इसको आगे करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ बानवे माइनस सतहत्तर बट्टा एक सौ छियानवे। जब इसको घटाएंगे तो आ जाएगा एक सौ पंद्रह बट्टा एक सौ छियानवे। ये हो गया आंसर। इसी तरह छठा का डी भी देख लेते हैं। डी में दिया हुआ है, डी में दे दिया माइनस तीन बट्टा का पाँच गुने पाँच बट्टा तेरह माइनस नौ बट्टा तेरह, इतना दिया हुआ है। इसको हल करेंगे, माइनस तीन बट्टा पाँच गुने इसका एलसीएम आ जाएगा यहाँ पे तेरह, एलसीएम आ जाएगा तेरह, पाँच माइनस नौ, माइनस तीन बटा पाँच ये ऐसे ही रहेगा, ये हो गया तेरह, तेरह हो गया। अब पाँच में से नौ नहीं जाएगा, नौ में से पाँच तो माइनस का चार, इसको गुना कर देंगे, चार तिया बारह, चार तिया बारह माइनस माइनस प्लस तेरह पच्चे पैंसठ, ये हो गया डी भी समाप्त आंसर। छठा क्वेश्चन में चार क्वेश्चन दिए होते हैं, दिया हुआ था जो कि हम लोग देख चुके हैं। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए पहले हम क्वेश्चन लिख लेते हैं। सातवां क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में प्रत्येक के लिए गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म का नाम लिखें। मतलब जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें कौन सा गुणधर्म का उपयोग किया गया है उसका नाम लिखना है। मतलब ये क्वेश्चन दे दिया, ए में जैसे दे दिया माइनस ग्यारह बट्टा चौदह गुने माइनस तीन बट्टा पाँच बराबर में फिर दे दिया माइनस तीन बट्टा पाँच गुने माइनस ग्यारह बट्टा चार। तो एक क्रम विनिमय नियम पीछे हम लोग पढ़ते क्या थे, तो ए गुने बी, बी गुने ए। तो इसमें क्या है कि गुणात्मक क्रम विनिमय नियम के अंतर्गत ये दिया हुआ है। तो इसमें क्या लिख देंगे, मतलब लिख देना है कि कौन नियम पर यह बैठाया गया है। तो ये है गुणात्मक क्रम विनिमय, गुणात्मक क्रम विनिमय है। जैसे क्रम विनिमय नियम क्या होता है कि ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, और एक और नियम होता है गुना में कि ए गुने बी या बी गुने ए करेंगे तब भी सेम आएगा। तो यह है गुणात्मक क्रम विनिमय नियम। बी, बी में दिया हुआ है, बी में दे दिया माइनस पाँच बट्टा दो गुने माइनस सात बट्टा चार ब्रैकेट बंद, फिर गुने एक बट्टा तीन, फिर दे दिया माइनस पाँच बट्टा दो गुने माइनस सात बट्टा चार गुने एक बट्टा तीन, इतना दे दिया। अब इसको देखेंगे कि यह क्या है। तो पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं साहचर्य नियम में क्या होता था, A plus B into C, या फिर इधर निकाल देते थे C into B plus B गुने ए, इस टाइप से होता था। तो इसमें क्या है, यह साहचर्य है, गुणात्मक साहचर्य। उसमें प्लस होता था तो योग का साहचर्य गुण होता था, और इसमें गुना है तो गुना का गुणात्मक साहचर्य नियम इसको कह सकते हैं। गुना में है तो गुणात्मक सब में होगा। गुणात्मक सह साहचर्य। उसी प्रकार सी देखते हैं। सी में दे दिया है माइनस चार बट्टा सात गुने एक, फिर दे दिया है बराबर एक गुने माइनस चार बट्टा सात बराबर माइनस चार बट्टा सात। तो हम लोग पीछे क्या पढ़े थे, गुणात्मक तत्समक, माने ए गुने एक करेंगे तब भी ए आएगा और एक गुने ए करेंगे तब भी ए आएगा। उसी तरह है ये, तो ये हो जाएगा गुणात्मक गुणात्मक तत्समक। ये सब पीछे के लेक्चर वीडियो जो है उसमें सब बताया हुआ है। गुणात्मक तत्समक में क्या देखते थे कि ए गुने एक करते थे तब भी ए आता था और एक गुने ए करते थे तब भी ए आता था। सेम इसी तरह है, ए के जगह पर मान लिए हम लोग क्या माइनस चार बट्टा सात, तो माइनस चार बट्टा सात गुने एक करेंगे तब भी इतना ही आएगा, चार बट्टा सात ही आएगा। अब एक गुने इतना करेंगे तब भी माइनस चार बट्टा सात ही आएगा। इस पे है गुणात्मक तत्समक। पीछे के थ्योरिटिकल क्लास जो है लेक्चर वीडियो उसमें हम सब बता चुके हैं। ये सी हो गया। डी, डी में दिया हुआ है माइनस का नौ बट्टा सोलह गुने सोलह बट्टा माइनस नौ बराबर दे दिया सोलह बट्टा माइनस नौ गुने माइनस नौ बट्टा सोलह बराबर एक। ये कौन सा गुण है? तो एक गुण है गुणात्मक प्रतिलोम। प्रतिलोम में क्या होता था, नौ बट्टा सोलह का प्रतिलोम क्या हो जाएगा, सोलह बट्टा नौ। सोलह बट्टा नौ का प्रतिलोम क्या हो जाएगा, माइनस नौ बट्टा सोलह। प्रतिलोम में क्या होता था कि ए का प्रतिलोम क्या होता था, माइनस में हो जाता।
दवाई खा के बैठल।
तो ये नियम, ये नियम हो जाएगा गुणात्मक प्रतिलोम। यह है गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम हो गया। उसी प्रकार ई देखते हैं। ई में दिया हुआ है माइनस तीन बट्टा चार, माइनस तीन बट्टा चार गुने पाँच बट्टा छः ब्रैकेट बंद, फिर गुने माइनस एक बट्टा दो दे दिए, फिर दिया माइनस तीन बट्टा चार गुने पाँच बट्टा छः गुने एक बट्टा दो, ये क्या हो जाएगा गुणात्मक साहचर्य हो जाएगा। डायरेक्ट बी के जैसा सेम है तो यह हो जाएगा गुणात्मक साहचर्य। साहचर्य गुणात्मक साहचर्य हो गया ये। उसके बाद एफ भी दिया हुआ है, एफ भी देख लेंगे यहीं पे। एफ में दे दिया है माइनस सत्रह बट्टा उन्नीस गुने जीरो बराबर जीरो, तो यह है शून्य का गुणात्मक गुण, ये हो जाएगा शून्य का गुणात्मक गुण। कि किसी भी संख्या में शून्य से जीरो करते हैं तो वो क्या होता है, शून्य का गुणात्मक गुण होता है। ये हो गया आंसर। अब क्वेश्चन एट नंबर हम लोग देखेंगे। चलिए पहले हम क्वेश्चन आठवां क्वेश्चन में तो मान ज्ञात करने के लिए देख लेते हैं। दो बट्टा पाँच दे दिया है गुने माइनस इक्कीस बट्टा अट्ठाईस गुने पंद्रह बट्टा तीस गुने सात बट्टा माइनस का पैंतीस, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा। दो से यह चौदह, चौदह बार में ये गया और चौदह बार में ये चला गया, तीन दस, ये तीन से गया पाँच या पंद्रह, दस दिया तीस, फिर सात दूना चौदह, जो सात दूना चौदह, तीन सत्ते इक्कीस, पाँच सत्ते पैंतीस, ये सात, ये सात तीन, कितना आ गया, ऊपर बच गया तीन, नीचे बचा पाँच दूना दस, दस दहा सौ, ये हो गया आंसर। इसको अलग अलग करके भी काट सकते हैं या डायरेक्ट भी काट सकते हैं। बी में दिया हुआ है, बी में दे दिया तीन बट्टा पाँच गुने माइनस सत्रह बट्टा इक्कीस गुने छत्तीस बट्टा पचासी गुने तीस बट्टा अट्ठारह। इसको काटेंगे तीन से ये कट जाएगा सात वन में तीन, ये छः से पाँच, ये दो, अट्ठारह से दो बार में, यहाँ अट्ठारह से दो बार में कट गया, छः दो हाँ, सत्रह माइनस एक, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह पच्चीस पचासी, ये भी कट गया। इसका आ जाएगा माइनस बारह बट्टा पैंतीस आंसर। अलग अलग करके भी काट सकते हैं या एक एक साथ भी काट सकते हैं। पाँच से छः पच्चीस तीस, नीचे बचा सात पाँच, सात पच्चीस पैंतीस और ऊपर बटा छः दूना बारह माइनस माइनस बारह बट्टा पैंतीस, ये हो गया आंसर। चलिए आज का वीडियो यहीं तक, इससे आगे के क्लास अगले वीडियो में देखेंगे। Thanks, take care, bye bye, have a nice.